So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी BankNifty के ऊपर परसों के लिए हमारे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर हम लोग आज इस वीडियो के अंदर चर्चा करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे निफ्टी BankNifty के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ, एजुकेशन पर्पस के ऊपर वीडियोस अपलोड कर देती हूँ, साथ ही साथ मैं स्टॉक एनालिसिस के ऊपर भी वीडियोस अपलोड कर देती हूँ। तो आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगी। Upstox हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए बहुत ही बढ़िया ऑफर लेके आया है और ये ऑफर कुछ दिनों के लिए ही है। तो इसमें आपको एक फ्री डिजिटल गोल्ड मिल रहा है एवरी साइन अप के ऊपर, साथ ही साथ free demat and trading account मिलता है, फ्री इक्विटी डिलीवरी ट्रेड्स मिलते हैं, अनलिमिटेड ब्रोकरेज क्रेडिट मिल रहा है 30 डेज के लिए। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं अगर आप अपना demat account Upstox के साथ ओपन कर लीजिएगा। और जो भी लोग 11th मई से 20th मई के बीच में अपना अकाउंट Upstox के साथ ओपन करते हैं उनके लिए एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मेरे तरफ से रहेगा। उनका जो फ़ोन नंबर रहेगा वो मैं ले लूँगी। इस बीच में जिनका भी अकाउंट ओपन होगा उनका क्लाइंट आईडी और फ़ोन नंबर मैं ले लूँगी और उनको मैं पर्सनली इम्पॉर्टेंट लेवल्स आपको शेयर करूँगी। तो जल्दी से अपना अकाउंट जो है वो Upstox के साथ ओपन कर लीजिएगा और जिनका ऑलरेडी प्रोसीजर चालू है तो जल्दी से प्रोसीजर कंप्लीट कीजिएगा और 11th मई से 20th मई के बीच में ही अपना अकाउंट ओपन कर लीजिएगा, आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मेरे तरफ से मिल जाएंगे। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो निफ्टी के साथ। तो देखिए निफ्टी की आज की क्लोजिंग कहाँ पे आई हुई है। तो निफ्टी की आज की जो क्लोजिंग आई है वो आई है 14,696 के पास और BankNifty की आई है 32,452 के पास। तो देखिए आज निफ्टी के अंदर हमें गिरावट जो है वो कंटिन्यू होती हुई दिखाई दी। कल निफ्टी ने 900 के ऊपर भी नहीं गया जा पाया और आज निफ्टी 800 भी होल्ड नहीं कर पाया। तो निफ्टी जो है अभी फिलहाल 700 के आसपास बंद हुआ है।
लेकिन यहाँ पे इम्पोर्टेंट ये था कि निफ्टी 700 850 के रेजिस्टेंस जोन के ऊपर ही रहे, जो कि हमारा सपोर्ट जोन बन चुका था, लेकिन वो आज टूट गया है और उसके नीचे की क्लोजिंग हमें मिली है। वैसे अगर बात करें तो आज एक्सपायरी थी, तो एक्सपायरी मूव के अंदर हम लोग ये सब जो है वो मूवमेंट की बातें बाद में करेंगे, क्योंकि एक्सपायरी के दिन वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है, मार्केट का मूवमेंट किसी भी साइड में जा सकता है। तो अभी हमारे लिए इम्पोर्टेंट रहेगा जो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन रहेगा, जो कि रहेगा फ्राइडे को, तो उसमें अगर मार्केट गिरावट कंटिन्यू रखता है तो यहाँ से और 300-400 पॉइंट्स की गिरावट हम लोग निफ्टी के अंदर देख सकते हैं। अदरवाइज अगर फ्राइडे को मार्केट पॉजिटिव रहता है, 800-850 के ऊपर ट्रेड करता है, तो पॉजिटिविटी बनी रहेगी। फिर से हम लोग निफ्टी को 15,000 और 15,200 की तरफ बढ़ते हुए देख सकते हैं। तो अभी हम लोग निफ्टी का ऑप्शन चेन डेटा डिस्कस करते हैं ट्वेंटियथ मई का। तो अभी मेरे सामने ऑप्शन चेन डेटा है। कॉल साइड में अगर देखें सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो है वो 15,500 के ऊपर है और सेकेंड हाईएस्ट 15,000 के ऊपर है। वही कॉल साइड में आज सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग हमें दिखाई दे रही है 15,500 के लेवल के ऊपर, वही उसके बाद में 14,800 के ऊपर और 15,000 के ऊपर भी हमें अच्छी खासी कॉल राइटिंग जो है वो दिखाई दे रही है। तो फिलहाल अभी अगर बात करें निफ्टी के लिए रेजिस्टेंस की, तो देखिए निफ्टी ने अपना जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट जोन था 14,700 और 14,800 का लेवल वो तो ब्रेक कर दिया है। तो यहाँ पे अभी फिर से निफ्टी को इस जोन के ऊपर स्टेबल होना होगा, तभी यहाँ से हम लोग निफ्टी को अपने नेक्स्ट रेजिस्टेंस के तरफ बढ़ते हुए देख सकते हैं, जो कि रहेगा 15,000 के लेवल के ऊपर। और 15,500 की बात करें तो जब तक 15,000 क्लियर नहीं होता है अपसाइड के लेवल्स पॉसिबल ही नहीं है। अभी फिलहाल हमें क्या इंपॉर्टेंट ये देखना है कि 15,000 और 15,200 का लेवल वो कैसे पॉसिबल है अगर निफ्टी 14,800 850 के ऊपर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर रहता है तो तभी ये लेवल्स अपसाइड के पॉसिबल है निफ्टी के अंदर। वही डाउन साइड की बात करें तो देखिए पुट साइड में सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 14,000 के लेवल के ऊपर। वही आज सबसे ज्यादा पुट राइटिंग कहाँ पे हुई है, तो देखिए आज सबसे ज्यादा जो पुट राइटिंग हमें दिखाई दे रही है वो 14,000 के ऊपर ही दिखाई दे रही है। तो देखिए बहुत सारे लोगों को कॉल राइटिंग पुट राइटिंग इसके बारे में भी नहीं पता है, तो मैंने उसके लिए एक वीडियो ऑलरेडी आपसे शेयर किया हुआ है, दो पार्ट्स मैंने आपसे शेयर किए हैं।
Option chain analysis part one and part two वो आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएंगे और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने उनके लिंक्स जो है वो दे दिए हैं, तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपको समझने में आसानी होगी क्योंकि एवरी डे के वीडियो में ये समझाना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि ऑलरेडी वीडियो 10 से 15 मिनट का हो जाता है, उसमें अगर मैं ये समझाने बैठूंगी तो और ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो उसके लिए वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपसे शेयर की हुई है। तो अभी अगर हम लोग इस ऑप्शन चेन डेटा को देखें तो निफ्टी के लिए जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है वो फर्स्ट 14,500 के ऊपर है। ये हमने पहले भी कहा है कि अगर निफ्टी 14,500 को ब्रेक करता है डाउन साइड के लिए तो यहाँ से मेजर फॉल हमें देखने को मिल सकता है निफ्टी के अंदर। तो 14,500 अगर ब्रेक होता है तो निफ्टी हमें धीरे धीरे करके और 500 पॉइंट्स की गिरावट भी दिखा सकता है। तो 14,500 और 14,000 का लेवल निफ्टी के लिए इम्पोर्टेंट और क्रूशियल सपोर्ट का लेवल रहेगा। तो अभी ऑप्शन चेन डेटा हमने देख लिया है, तो चलते हैं अभी चार्ट के ऊपर निफ्टी के। तो निफ्टी का one day candlestick pattern chart है मेरे सामने और निफ्टी ने डेली चार्ट के ऊपर एक बेरिश कैंडल फॉर्म की हुई है। और देखिए मैं इंट्राडे में भी आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स, इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो होते हैं वो आपसे शेयर करती हूँ अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो अगर आपने मुझे टेलीग्राम के ऊपर अभी भी ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपसे शेयर की हुई है। देखिए टेलीग्राम के ऊपर मैं हमेशा कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स, इंपॉर्टेंट जो गाइडेंस रहेगा वो मैं आपसे वहाँ पे शेयर करती जाऊंगी। साथ ही साथ आपको अगर मेरी चैनल मेंबरशिप ज्वाइन करनी है तो वो भी कर सकते हैं, उसकी भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपसे शेयर की हुई है। वही अगर आप देखोगे तो सब्सक्राइब बटन के बाजू में आपको एक और आइकॉन दिखेगा ज्वाइन बटन करके, तो वहाँ से भी आप चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। तो देखिए जो लोगों ने प्लेटिनम मेंबरशिप ली हुई है उनको मैं पर्सनल गाइडेंस देती हूँ। आपके जो भी क्वेरीज होंगे लाइव मार्केट में वहाँ पे आप मुझे पूछ, पूछ सकते हो, क्योंकि कभी कभी क्या होता है अगर आप कमेंट्स करते हो तो कमेंट्स का रिप्लाई देने में बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है। तो इसीलिए अगर आपने मेरा पर्सनल कांटेक्ट लिया है तो आप मुझे कभी भी कुछ भी पूछ सकते हो। तो ये इन्होंने जब पूछा था टाटा मोटर्स के बारे में तो मैंने बुलिश कहा और उसके बाद में टाटा मोटर्स के अंदर हमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी। तो अगर प्लेटिनम मेंबरशिप ज्वाइन की है तो ही आपको मेरा पर्सनल कांटेक्ट मिलेगा, ये मैंने ऑलरेडी वहाँ पे मेंशन किया है। गोल्ड मेंबर्स में आपको important videos, important levels, important strategies मिलेंगी और जो नॉर्मल मेंबरशिप है उसमें आपको स्टॉक के ऊपर गाइडेंस मिलेगा, स्टॉक्स के ऊपर आपको एक्स्ट्रा लेवल्स, आपको कौन से स्टॉक्स बाय करने चाहिए अपने पोर्टफोलियो के लिए, उस हिसाब से वहाँ पे आपको वो गाइडेंस मिलेगा। तो उस हिसाब से अपनी चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कीजिएगा।
और अभी अगर हम लोग बात करें निफ्टी की तो देखिए Nifty has pierced 14,700 during the intraday session and manage to close around this level. So यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये रहेगा फ्राइडे को कि निफ्टी 700 के ऊपर टिकता है कि नहीं। अगर निफ्टी 700 के ऊपर टिक जाता है तो यहाँ से निफ्टी हमें 850 की तरफ बढ़ता हुआ दिखेगा और अगर 850 के ऊपर क्लोजिंग मिल गई तो यहाँ से निफ्टी के अंदर हमारे जो अपसाइड के लेवल्स थे 15,000 और 15,200 वो फिर से खुल जाएगा। लेकिन अगर निफ्टी 14,700 को नहीं होल्ड करता है, मैनेज नहीं करता है, तो यहाँ से हम लोग गिरावट जो है वो 14,400 तक की देख सकते हैं निफ्टी के अंदर। तो ये पॉसिबिलिटीज रहेंगी। आज की बात करें तो आज निफ्टी की ओपनिंग कहाँ पे हुई थी, तो निफ्टी की आज की ओपनिंग 14,823 के पास हुई थी। वहां से इंट्राडे लो था 14,649 का और इंट्राडे हाई था 14,824 का। तो देखिए आज निफ्टी ने इम्पोर्टेंट सपोर्ट था 650 660 के पास, वो होल्ड किया। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने आपसे बात की थी निफ्टी के लिए इम्पोर्टेंट सपोर्ट फोर 14,660 के पास था और निफ्टी वहां तक गिरा, लेकिन वहां से फिर से बाउंस बैक लिया क्लोजिंग टाइम पे और 650 के ऊपर यानी कि 700 के आसपास की हमें क्लोजिंग जो है मिल गई, उससे नीचे निफ्टी नहीं गया। तो यहाँ से आगे निफ्टी के लिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे, तो यहाँ से फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 650 660 का लेवल। अगर इसको तोड़ दिया तो यहाँ से इंटेंस सेलिंग प्रेशर आता हुआ हम लोग देख सकते हैं, जो निफ्टी को 14,590 तक गिरा सकता है। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट 590 के पास है, अगर ये भी होल्ड नहीं होता है तो निफ्टी हमें 550 और 510 के नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन में बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये सपोर्ट के लेवल्स रहेंगे फ्राइडे के लिए। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 14,760 का लेवल। अगर इसके ऊपर निफ्टी सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से निफ्टी हमें 14,810 और 14,860 तक बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के लेवल्स है। तो जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स मैंने आपसे शेयर किए हुए हैं, प्लीज़ अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो ये इंपॉर्टेंट निफ्टी के लिए लेवल्स थे। अभी बात करते हैं बैंक निफ्टी के ऊपर। तो बैंक निफ्टी की क्लोजिंग आई है 32,450 टू के पास। तो निफ्टी बैंक भी थर्ड डे पे गिरावट जो है वो कंटिन्यू हमें दिखाई दे रही है और आज निफ्टी बैंक ने एक बेरिश कैंडल फॉर्म की है। यहाँ से आगे की अगर बात की जाए तो निफ्टी बैंक के लिए डाउन साइड के लिए 32,000 का अभी भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। जब तक इसके ऊपर है निफ्टी बैंक, निफ्टी बैंक के चांसेस 33,500 के बने हुए हैं। अगर 32,000 ब्रेक होता है तो और 1000 से 1500 पॉइंट्स की गिरावट हम लोग निफ्टी बैंक के अंदर देख सकते हैं। तो निफ्टी बैंक का अगर ऑप्शन चेन डेटा हम लोग देखें करें तो देखिए कॉल साइड में सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है 33,000 के लेवल के ऊपर और कॉल राइटिंग भी हमें सबसे ज्यादा इसी लेवल के ऊपर दिखाई दे रही है। तो मैंने ये बात पहले भी आपसे कही है, निफ्टी बैंक के लिए अपसाइड के लिए देखिए फर्स्ट 33,000 का रेजिस्टेंस है और अगर इसके ऊपर निफ्टी बैंक सस्टेन कर लेता है तो और 1000 पॉइंट्स हम लोग ऐड कर सकते हैं निफ्टी बैंक के अंदर। फिर, फिर नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस है वो 34,000 के तरफ है। तो बार-बार वो चीजें हम लोग रिपीट नहीं करेंगे, ये आप ध्यान में रखिएगा। 33,000 एंड नेक्स्ट 34,000 का रेजिस्टेंस रहेगा। वही डाउन साइड की बात करें तो देखिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कहाँ पे सपोर्ट बना हुआ है तो वो है 31,000 और thirty two, 32,500 के ऊपर। पुट राइटिंग सबसे ज्यादा कहाँ पे हुई है तो देखिए आज अगर देखें तो हमें 32,500 के ऊपर अच्छी खासी पुट राइटिंग देखने को मिली है। तो यहाँ से अगर हम लोग बात करें तो निफ्टी बैंक के लिए इम्पोर्टेंट ये जोन रहेगा 32,000 से लेके 32,500 का। अगर निफ्टी बैंक इस जोन के नीचे फिसल जाता है तो और ज़्यादा गिरावट हम लोग निफ्टी बैंक के अंदर देख सकते हैं, जो निफ्टी बैंक को 31,000 एंड 30,500 के तरफ गिरा सकती है। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स इस ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर से रहेंगे। अभी बात करते हैं चार्ट के ऊपर। तो देखिए आज की अगर बात करें तो आज ओपनिंग हुई थी 32,717 के पास, इंट्राडे लो था 32,352 का, इंट्राडे हाई था 32,747 का। तो किसी ने तो मुझे आज मेल किया था, तभी मैंने आपसे बा-, उनको कहा था कि 32,350 एंड 500 के पास गुड सपोर्ट है। तो I hope आपने आज प्रॉफिट बुक कर लिया हो, क्योंकि आप लोग क्या करते हो मुझे पूछते तो हो कि 32,600 का पी लिया है, लेकिन कौन से एक्सपायरी का लिया है वो भी साथ में बता दिया करो, ताकि मुझे आपको बताने में आसानी हो सके कि आज की एक्सपायरी का है, नेक्स्ट एक्सपायरी का है। तो फिलहाल मैंने तो उनको बता दिया कि 350 या फिर 500 के पास अपना प्रॉफिट बुक कर लो, अपसाइड के लिए 32,700 का एसएल मेंशन रखो। तो I hope आपने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा। सो, अभी अगर हम लोग बात करें निफ्टी बैंक के इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स की, तो देखिए यहाँ से जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 32,350 का लेवल, अगर इसके नीचे निफ्टी बैंक जाता है तो यहाँ से नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट 32,080 का लेवल रहेगा। अगर ये भी होल्ड नहीं होता है तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट 31,850 का लेवल रहेगा। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा यहाँ से 32,850 का लेवल। अगर निफ्टी बैंक इस लेवल को पार करता है, इसके ऊपर सस्टेन हो जाता है, तो यहाँ से हम लोग अच्छी खासी रैली जो है वो निफ्टी बैंक के अंदर देख सकते हैं, जो निफ्टी बैंक को 33,080 और 33,180 के तरफ लेके जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त हेल्पफुल हो सके। सो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.